कहते हैं पृतिभा किसी की महतास नहीं होती देश में पृतिभाओं की कमी नहीं है स्टेंड़ अप कॉमेडी और मिमिकरी में लोग अपने पृतिभा दिखाते वे नजर आते हैं राजिस्तान की अजमेर में एक ऐसी ही कलाकार हैं जो कैई तरह की आवाज निकार कर लोगों का मनोरन जन करती हैं वह बच्चे के रोने सहीत मोर कुता गधा और गाई की आवाज निकालते हैं दरसा 57 साल के मिमिकरी आर्टिस ओटो चालक कनहियालाल गुजर अजमेर के चंदर आपको बता दे की कनहियालाल अपने मूँ से कैई तरह की मिमिकरी कर अपने यात्री और एसोशिन के साथियों का मन जीती हैं वैसे तो वह ओटो चालक हैं लेकिन आज उन्हें हर कोई मिमिकरी आर्टिस कनहियालाल के नाम से जानता है कनहियालाल ने बताई कि वह जानवरों को वहर से सुनते थे और उन्हें अट्रैक कर उन्हीं आवाजों की हूँ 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 मिमिकरी करते थे कनहिया लाल ने बताई कि वह अपनी मिमिकरी के जरीए अपने साथ ही ओटो वालों के साथ ही अपने ग्राहकु का भी मनुरंजन करते हैं उनकी कला देखकर सभी लोग सकी.